दिल्ली में 23 अप्रैल से दोबारा धरने पर बैठी महिला पहलवानों की लड़ाई एक आंदोलन में तब्दील हो चुकी है। तीन मई की रात महिला पहलवानों ने दिल्ली पुलिस पर मारपीट और गलत तरह से पेश आने का आरोप लगाया। पूरी रात हंगामे में गुजरी देश का मान बढ़ाने वाले खिलाड़ियों ने जनता से रोते हुए उनका साथ देने की गुहार लगाई, जिसके बाद बड़ी संख्या में लोग Jantar Mantar पहुँच रहे हैं। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट। भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष Brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ विनेश फोगाट, बजरंग पुनिया और साक्षी मलिक की अगुवाई में दिल्ली के Jantar Mantar पर पहलवानों का धरना चौदहवें दिन भी जारी है। बृजभूषण के खिलाफ 10 दिन पहले दिल्ली के कनॉट प्लेस थाने में रेसलर्स की शिकायत पर सेक्सुअल हरासमेंट और पॉक्सो एक्ट का केस दर्ज हुआ। इन दो एफआईआर में क्या-क्या दर्ज है उसकी कुछ बातें सामने आई हैं, जिसमें बृजभूषण के सेक्सुअल हैरेसमेंट के बारे में बताया गया है, जिसमें फिजिकल टच, टूर्नामेंट में वार्म अप के दौरान गलत तरीके से छूने जैसी शिकायतें दर्ज कराई गई हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सात महिला पहलवानों में से दो ने ऐसी शिकायतें पुलिस से की है। हालाँकि बृजभूषण लगातार अपने ऊपर लगे आरोपों को नकार रहे हैं। बीजेपी सांसद और डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष बृजभूषण के खिलाफ पहलवान दूसरी बार धरना दे रहे हैं। पहली बार इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन और केंद्रीय खेल मंत्रालय की तरफ से अलग-अलग जांच कमेटी बनाने पर धरना खत्म हो गया था, लेकिन इन जांच कमेटियों पर सवाल उठाकर पहलवानों ने फिर धरना शुरू किया। इस बार रेसलर्स बृजभूषण की गिरफ्तारी की मांग पर अड़े हैं। उन्होंने बृजभूषण के खिलाफ दिल्ली पुलिस को शिकायत की थी। पुलिस ने केस दर्ज नहीं किया तो पहलवान supreme court चले गए। supreme court के आदेश पर दिल्ली पुलिस को एफआईआर दर्ज करनी पड़ी। हालाँकि supreme court ने अब रेसलर्स की याचिका को ये कहते हुए बंद कर दिया कि उनकी केस दर्ज करने की मांग पूरी हो चुकी है, आगे की कार्रवाई के लिए जरूरत पड़ने पर वो हाई कोर्ट जा सकते हैं। इस बीच पंजाब की सबसे बड़ी किसान यूनियन भारतीय किसान यूनियन ने पहलवानों का समर्थन कर दिया है। वहीं इस मामले पर आज केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि जो जो उनकी मांग थी उसे पूरा किया जा चुका है। जांच के बाद दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन इस मामले पर पीएम मोदी की खामोशी भी सवालों में है। DB Live ki report.